ओम स्री गनेशायनम दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूग चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 जुलाई मंगलवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन में स्रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान नेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेसरासी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आर्थिक इस्तित्य आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली हैं और धन प्राप्ती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें ताकि आपकी आर्थिक इस्तिती में इजाफा हो सके धन्यधान प्राप्ति के उदेश्यों की आज पूर्टी हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो साती सात समय आज आज आपके लिए बहतरीन परस्तितियां तैयार कर रहा है दोस्तो आज आप अपने अंदर अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे तथा आपकी कार्य छमता में भी इजाफा होगा युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्य बनने से रहत मिलेगी आज दो फैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल हैं दिन की सुरुवात में ही अपने महत्पपून कार्यों से सम्बंदित रूप रेखा आप बना ले संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक रहत आपको मिलेगी दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अधवुद परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे अंदर छिपी हुई प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें इस समय की की गई महनत के निकट भविस्य में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं दोस्तो आज किसी काम में एप्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं अपने काम के प्रती एकागर चित रहें इसके लिए कोई छोटी यात्रा भी आपको करनी पड़ सकती हैं विध्यारतियों को भी किसी कंप्रटीशन में सफलता मिलने की आज पूरी संभाव नहें दोस्तो इस समय की की गई मेहनत के उचित परणाम हासिल करने के लिए कर्म प्रधान तो होना ही पड़ेगा इसलिए अपने उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें अगर प्रॉपर्टी संबंदित कोई आज आप योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ गया है जी हादोस्तो आज भाग्या आपके पक्ष में हैं पिछले कुछ समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी आज उन कारों का पूरा होने का समय आ गया है आपको अपनी मेहनत के अनुरूप उचित परणाम आज हासिल होने वाले हैं जिस से आपको काफी खुस अनुभब होगा दोस्तो बात के लेते हैं आज़ आप के लिए क्या नेगेडिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक विवादों से आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंझस बहतर बनाये रखने का प्रियास करें ताकि घर परिवार में शुक शांती प्राप्ति हो और घरेलू विकास संभव हो सके माता पिता का ख्याल रखें किसी भी तरह की समस्य होने पर उनका ख्याल आप विशेश रूप से रखें दोस्तों साति सात किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पढ़ सकता है और कुछ उपलब्द भी हाथ से निकल सकती हैं जिसकी वज़े से आपको भारी नुकसान का सामना करना पर सकता है परंतो ज़्यादा सोच विचार करने से कई उपलब्दियं हाथ से निकल सकती हैं दोस्तों आए कि साथ खर्चों की भी इस्तितिया रहेंगी आप अपनी कोई महत्वपू anh वस्त दिल की बजाए दिमाग से निर्नेले भविस्य की चिंता को छोड़कर वर्तमान गति विद्यों पर ध्यान अधिक केंदरित रखें। ऐसा करना आपके लिए अवश्य से ही लाबदायक साबित होगा। कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती है। इसलिए अपने विचारों को सकारात्मक रखना अतियावशक है। आज कोई पेमिंट भी आपको करनी पड़ सकती हैं जिसकी वज़े से आर्थिक इस्तिती थोड़ी कमजूर हो सकती है। दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ केशी रहने वाली हैं। दोस्तों के साथ फैमिली गैट टूगैदर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा तथा परिवार के लोग भी खुश रहेंगे। दोस्तों साथ इसाथ परिवार में कुछ वैचारिक मतवेद भी रहेंगे। इसलिए अपने वैस्तम समय में से कुछ समय परिवार के साथ भी वैतीत करें। दोस्तो परिवार का वातावरण आज सकारात्मक रहेगा प्रेम संबंदों में सात्विक्ता रखना आवश्चक हैं साथ साथ पती पतनी में भावनात्मक तथा विश्वास पूर्ण रिष्टा रहेगा जिससे घर परिवार में भी वातावरण खुसनुमा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाइक गती विदियों में छोटी छोटी परिसानियां आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छ रहेगा जिहां दोस्तों आज वैवसाइक गतिविदी पर पैनी नजर रखें लापरवाय की वज़े से पार्टियां तूट सकती हैं और अपमाम जनक इस्तितियां भी उत्पन होने की आसंका है नोकरी पैसा वाले ध्यान रखें कि उच अधिकारियों के साथ संबंद खराब ना हो आज का दिन पेमेंट कलेक्शन करने और मार्केटिंग के लिए अति सुब है क्योंकि रुक्वी ही पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याइं हल होंगी नोकरी पैसा व्यक्तियों को भी उनके उचित परिश्रम के आधार पर तर्रकी के योग बन रहे हैं दोस्तों साथ साथ किसी अंजान व्यक्ति से अचाना की घनिश्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वैवसाइक गति विदियों पर बहुती अधिक एकागर चित रहें नोकरी पैसा व्यक्तियों को भी अपनी फाइलें और दस्तावेज समाल कर रखने की आवश्च रखता है वे ध्यार्तियों के लिए भी आज का दिन काफी मिला जुला रहने वाला है साथ-साथ कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाएं आप तैयार कर सकते हैं जिससे आने वाले समय में आपको अवस्से ही फाइदा मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो थकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलिए उच्चित खान पान और आराम पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें साती सात अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वैयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाई क्या है दोस्तो आज आप इशिनान आदी से निर्वत्र होने के बाद कुछ मीठी पूडियां बनाएं इसके बाद आप इन मीठी पूडियों को भगवान बजरंग बली का इसमरन करते हुए बंदरों को खिलाएं और साती सात अपनी मनों काम नए मांगें जा दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कश्टो को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल रही हैं समस्त परेशान हो कंत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त्रकार रहें बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान बजरंग बली का शिरवात आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जे बजरंग बली अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद